अब यार स्टार्टिंग केस्ट नंबर 10 एक्सेसाइज 13.3 लास्ट वेल बहुत इजी एक्सेसाइज है ब्रदर फिर भी मेरी एक बात याद रखना हूं कि इस एक्सेसाइज में से जो केस्ट नंबर 5 है और एक डाइमंड वाला केस्ट नंबर 13 पर करीब बैठेगा और एक जो है आपका केस्ट नंबर जो वन है यह तीन ही अच्छे से प्रिपियर कीजिए और सीखने के लिए जिन्दकी में सारे देखते रहिए सपोज एक लड़की है और उसने डाइक को ठ 1,2,3 या फिर 4 आला तो दो परकार के केस्ट वो सोच के चल रही है यानि हमारे पास दो परकार के इवेंट है पहला तो यह है कि अगर उसने डाइप काई की तो 5 और 6 आए ब्रदर 5 और 6 आए मतलब कितने आई 2 डिजिट आई है और टोटल एक डाइप में कितने डिजिट ह समस्जते हैं 6 होती है तो प्रोबैविटेटी इवर आपने बड़े आसानी से डूंढ लए है और यह आपके पास है 2 आपोल 6 तू है ॵे टोटल 6 होते अब आगे नेखिए आपके पास option है probability a upon e1 अब आप कहेंगे कि sir आपने a किसे लिखा है मैं आपको दुबारे समझाता हूँ भाईयो a एक event है और वो event कैसा है what is the probability c3 तो exactly one head ये a होता है mostly मैं आपको समझा देता हूँ लास्ट लाइनों में लिखा मिलता है तो c of 10 exactly one head तो exactly तो exactly one head आपके पास आया है ठीक है तो वन हैड आने की probability हमने exactly में रखका है अब कहानी सुनते हैं इसकी आगए क्या कहा रहा था अगर अगर फाइप और six आएगा तो उस रिक्के को तीन बार उचालेगी एक दो और तीन बार इसने उचाला अब तीन बार की काहली जरा आप सुनिए मेरे से अच्छे से सीख लिजिए माल लिए पहली बार उचाल हैड या टेल आया बात समझें अगर हैड आया पहली बार में बार उसे पिर उचाला तो दूसरी बार में भी हैड या टेल आ सकता है अगर माल लिजिए हैड नहीं आया था और विचाला तो हैड या टेल आ सकता है किसी तरह से सब्सक्राइब है आपके पास क्या क्या उप्सन हो चुके है आप डिरहां पर सेपल स्पेस्ट आई है आट है है और फिर और फिर भी प्रते पास रहीं और पिर है ट topics in और पिरे डिन तो यहाद रहता है कुई प्रॉड़म नहीं है तो इस तरह से करें बच्पन में को ढूंढो देखो एक तो ये रहा किए ऐड़े और एक तक हैड ये रहा कितने पास Stevens यहाँ पे तो 2 आ गए निए यह यहाँ लुकिक कोटल कितने है यह तो टैलर आठ और हैं एकिफिर किसमें तो आपके पास इसके लिए त्री अपोनेट यानि आप अगर एक सिक्के को तीन बार उच्छालते हैं और तीन बार उच्छालने के बाद उसमें से अच्छा दूसरे में उसने क्या का है उसने का है अगर 1234 आया यह वाला उचालेगी और भाईयो जब आप सिक्के को एक बार उचालते हो तो हैड आएगा तो हैड की प्रोबिटी क्या हो गई वन बाई टू अब आ जाईए इसके मैं पॉइंट में इसमें क्या नहां पर बोल है इससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा बीच में रोखके कि हम एक जन्वरी से इस तरह की वीडियो अफ्लोड करेंगे जो मोस्टली आपके एक्जांट से रिलेटीड होंगी कि कि किस चैप्टर में से टैन मोस्ट एक्स्ट्रा सम्ट कोन से है तो आप प्लीज हमारे स टो हमें यह निकाल लाए प्रोब्रबिटी एक्ट्रैक्ट एक्टी है कि और हो भी 1,2,3,4 वाल उसी तो कितना आ जाएगा 2 by 3 multiply 1 by 2 upon 1 by 3 multiply 3 by 8 समझ लेए और कितना सिंपर किस की से multiply plus इस की से multiply 2 by 3 multiply 1 by 2 now I have this one 1 by 3 and definitely 1 by 8 plus 2 1 by 3 तो अगर आप इसे सोलक रही इंगे एट और थरी का आप लेंदीजिए तो आपके पास कितना आगिया अप यहाँ पर इस लिख लिए आपने यहां पर लिख लिए है 24 और 24 को आपने डिवाइट करा 8 से तो यहाँ पर आपके पास कितना आगे 3 और 3 से डिवाइट करें तो एट ठीक है तो आपके पास कितना होप सब्सक्राइब रहे ब्रेदर वर अपों 3 कि मल्टिप्लाइब 11 अपों 24 और तो कितना लाएगा 24 अपों 11 3 8 जा एक अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी समझने में आसा नहीं रहे और सबीस्क्राइब करिए मेरे यूट्यूब चैनल को थैक्यू थैक्यू